अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ लेमन चिकन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही मज़े की बनती है डिश। आप इसे बना के इसी तरीके से ट्राई करें, ये झटपट बनने वाली है। इसके लिए सबसे पहले ये चिकन बोनलेस मैंने लिया है, वन एंड हाफ़ के जी। ये बोनलेस मैंने लिया, इसको छोटे क्यूब्स में काट लिया और अच्छी तरह धो के मैंने छन्नी में रख दिया था। अगर आप चाहें तो बोन वाला भी ले सकते हैं। अब इसको मैरिनेट कर रही हूँ। सबसे पहले ये तीन लेमन मैंने धो लिए हैं, इनके वो स्लाइस में इसे काट लूँगी और इसके अंदर जो मैरिनेशन में डाल रही हूँ वो लेमन जूस डाल रही हूँ, तीन टेबल स्पून। दही इसके अंदर जाएगा पौना कप। ये थ्री फोर्थ कप मैंने दही ऐड कर दिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट टू टेबल स्पून। नमक इसके अंदर टू टीस्पून ऐड किया है। काली मिर्च आधी टीस्पून। ये सारी चीज़ों को इस तरह डाल के मिक्स करके मैरिनेट करके आपने रख देना है पंद्रह से बीस मिनट। और अगर आपके पास टाइम नहीं है, आपने फ़ौरन से बनाना है तो आप उसी वक्त भी बना सकते हैं। ये इस तरह लेमन वगैरह डालने से ये जल्दी टेंडर भी हो जाता है। अब इसके अंदर ये लेमन के स्लाइस कर लूँगी, बीज इसके रिमूव कर देने हैं और सब्ज़ मिर्चों के भी स्लाइस कर लिए हैं मैंने। ये बाद में इसके अंदर ऐड करूँगी। अब सबसे पहले कढ़ाई के अंदर मैंने कुकिंग ऑयल डाला है, थ्री फोर्थ कप, और चूल्हे पे रखी है और उसके अंदर वो मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर रही हूँ। अब इसे इतनी देर फ्राई करना है कि इसका कलर वाइट हो जाए। ये नमक मिर्च आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधी टीस्पून मैंने ब्लैक पेपर पहले डाली है मैरिनेशन में और बाकी बाद में ऐड करूँगी। और अगर आप चाहें तो इसके अंदर सब्ज़ मिर्च की जैसे वो अदरक लहसुन की पेस्ट बनाएं तो उसके अंदर सब्ज़ मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, वो साथ ही उसके वो पीस के पेस्ट भी डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ़ इसके अंदर ब्लैक पेपर ही ऐड की है। अब इसको इतना करना है फ्राई कि इसका कलर वाइट हो जाए। और ये जैसे वो दही इसके अंदर ऐड किया और चिकन अपना भी पानी छोड़ता है और दही भी, कलर भी इसका वाइट हो चुका है। अब इसी वो पानी में पकेगा। अब इसका ढक्कन बंद करके इसको पकाऊंगी। ये दस मिनट तक इसका ढक्कन बंद करके मैंने पकाया है। ये जल्दी टेंडर हो जाता है और अगर आपने बोन वाला लेना है तो आप वो भी ले सकते हैं। अब इसके अंदर काली मिर्च एक टीस्पून अभी डालूंगी, आधी टीस्पून मैंने पहले डाली थी। और ज़ीरा पिसा, भुना पिसा ज़ीरा टू टीस्पून मैंने ऐड कर दिया है और इसके अंदर कुछ भी नहीं जाएगा। अब इसको मिक्स करके अब इसके अंदर वो जो सब्ज़ मिर्चों को मैंने स्लाइस में काट के रखा है और लेमन को वो अभी इसके अंदर ऐड करके दो मिनट के लिए इसका ढक्कन बंद करके पकाऊंगी। इसकी बहुत ही मज़े की वो खुशबू भी आती है और फ्लेवर भी इसके अंदर जाता है।
ये दो मिनट के दो से तीन मिनट इस तरह वो ढक्कन बंद करके मैंने पकाया है। अब चूल्हा बंद कर दूंगी। चूल्हा बंद करके भी आप थोड़ी देर के लिए इसको कवर कर दें। ये नमक मिर्च आप टेस्ट कर सकते हैं इस स्टेज पे, अगर आपको नमक कम लगे तो आप और भी ऐड कर सकती हैं। ये बहुत ही मज़े की बनती है। आप इसी तरीके से इसको बनाएं चिकन की रेसिपी को, नान के साथ, रोटी के साथ आप खाएँ। आप इसको मैं एक बाउल में निकाल रही हूँ। ये अगर आपको ऑयल ज़्यादा लगे तो आप वो ऊपर से निकाल सकते हैं और किसी और हांडी में भी इसको डाल सकते हैं। आप इसे इसी तरीके से बनाएं, ट्राई करें। ये झटपट बनने वाली रेसिपी है। Thanks for watching. Okay, अल्लाह हाफिज़।